हेलो गुड मॉर्निंग जै मादादी दोस्तों कैसे हैं आप लोग आई हो बहुत अच्छे होंगे और बहुत जादा इस समय ठंडिया बढ़ी हुई है अभी तो सुबह सुबह उठके बस किचन में आ गई हूं और पानी गरम कर रही हूं पीने के लिए तो जब तक पानी गर लगाए फिर अपनी चाय बनाई पी और बरतन के बाद अब काम में लग गई हूं और यह सब्जियां वगएरा साम को हम लेकर आया थे फ्रूट सब्जियां तो कुछ तो थंडी के सीजन में तो ऐसा होता है फ्रीज में आप नहीं भी रखेगा न तो सब्जियां वगएरा और आलू इकठे आ गए थे समय सौ के साथ किलो आलू मिल रहे हैं तो मैं पूरे साथ किलो लेकर आ गई थी सुपा के काम जरू हो गए हैं यहां पर मैं कूट रही हूं अध्रक और लेसुन और नास्ता बनाने की तयारी कर रही हूं आज तो शाइब अकली है तो अधिया है बच्चे उठके मैं ने का एक तो भी वीजन कर लो ठंडी में उठने के मन नहीं करता लेगे हायात उठ गए है कि स्कूल भी तो लेट है आठ बेजिंग लोग कर निकलने का टाइम नहीं है तो इठा के आई हूं और आज मैं तो कहीं दिन पहले बोला था मैंने काठी रोल बनाने के लिए नास्ते मुझी की तयारी कर रही हूं बना देती हूं तो काठी रोल बनाने के लिए मैंने यहां पर आठा और मैदा दोनों ही चीजों को लिया है वैसे सिर्फ मैदा में बनाते हैं जैसे मार्केट वगरा में जो बिकते हैं बाहर तो मैं घर का है तो अपना हिल्थ का ख्या जैसे हम रोटियों का गुदते हैं वैसे ही और उसके बाद यहां पर पनीर मैंने ले लिए थे थोड़े से और उनको छोटे-छोटे टुकडों में काट लेंगे अपने मंचा है सेब में काट सकते कोई दिककत नहीं है और उसके बाद लिया है इसमें मैंने दही गाढ़ा निकल आता है और उसके बाद दही में थोड़ा सा धनिया पाउडर थोड़ा सा गरम मसारा थोड़ा सा लाल मिर्च हल्दी पाउडर का सूरी मेथी और यह है अमचुर पाउडर थोड़ा सा अमचुर पाउडर और उसके बाद अद्रक और लहसुन को जो कूटा था मैंने आ आसान भी रेस्पी है और बच्चों को बहुत पसंद आती है चाहे आप लंच बॉक्स में दें या घर में भी चाय नास्ते में खाने के लिए भी बनाएं तो अच्छे लगते हैं तो कड़ाही में थोड़ा सा तेल डाला था दो चमच ओयल और उसके बाद यह जो मिला कर रख अचाहा डालना है जैसे सिमला मिर्च प्याज टमाटर और अपने मन के हिसाब से और सबज़िया अट भी कर सकते हैं इसलेश भी कम है प्याज टमाटर और सय्हां मेस्ती निज्ध धिशी हैं दो बस इतको डालके पानी सूखने तक हलकी थोड़ी देर भूण लिया था और उसके बाद ले लिया है आटा तो आटे की बेलेंगे रोटी की तरह पूरा जैसे हम रोटिया बेलते हैं उसके बाद इसमें लगाएंगे तेल मतलब जो भी आप मौयम के लिए यूज करते हैं वो लगा लीजिए उसके बाद इस खूल जाना है लंच बॉक्स देना है तो यहां पर बस इसको रोल रोल कर लेना है पतला करके और आटे से पैथन लगा के बेल लेना है नॉर्मल है जल्दी जैसे आप पराठे बनाते हैं आप यहां तो सिंपल रोटी की तरह भी बनाके भर सकते हैं इसक्वाइर वाले चोक कोने में तो मुस्किल हो जाएगा तीकोना नहीं बोलूगी कि तीकोना भी बना सकते हैं यह वाले आप लक्षा पराठा इस तरह से बना लीजिए और उसके ऊपर थोड़ा सा मैंने पिज्जा सौच डाला था और पिज्जा वाला जो आता है मसाला यह नहीं भी डालेंगे इसको बोलेंगे काठी रोल उपर से थोड़ा सा प्याज डाल दिया है यह देखे तैयार हो गया अच्छा लगा एक खाके ही आदमी मस्त हो जाता है इतना टेश्टी भी लगता है तो बस फटा फट से मैंने बच्चों को नास्ते में दिया है उसके बाद लंच बॉक्स इन चोटिया बनाने की जुरत नहीं पड़ती थी अब बड़े हो गए है तो चोटिया बनानी भी पड़ती है और यह दीपू इसलिए बाल कटा देती है जैसी बाल थोड़े बड़े हो जाते हैं क्योंकि इनको चोटिया बनवाना नहीं पसंद है तो इसलिए मैं फटा फट से दो इससे अच्छा हम अम्मियों की एक सुबह की बहुत बड़ी ड्यूटी होती है कि जल्दी जल्दी सारे काम निप्टाओ साब सफाई उसके बाद बच्चों का फेवरेट लंज बॉक्स बना के दो ताकि बच्चे भी खुसी-खुसी स्कूल जाए पढ़ने जाए और आज है कि अब बच्चों को कर दिया अब जाकर हो गई हो फुरसा अब जाए नहाने के लिए पानी गरम है और यह नहा रहे हैं क्या हुआ आगे फुरती थूप में ले जाओ इसको दूप में छोड़े अभी च्ट पर छोड़ो जाने तो ठीक हो जाए आए चाहना है इसको बोलता कि दूप देगा दूप दरते हैं अभी दूप पीता है सबसे जादा क्या इंजेक्शन लगाया चाहर इंजेक्शन लगे अपने पापा के साथ गई थी दिखाने के लिए इसको फ्लूटो क्यूंकि इसकी तबियत कुछ भी खापी नहीं रहा है दो तीन दिन हो गए और उल्टी भी इसको हो रही है साइट ठंड लग गई क्या हो गया इसका ड तरह से नहीं एकदम से पाला है जैसे कोई लेकर पालते हैं फिर भी एक लगाओ सा हो गया है क्योंकि यह बराबर ही आता जाता रहता है तो तबियत खराब होती देख के बहुत यह और दिक्शा दोनों लोगों लेकर हास्पिटल गए थे इसको सुबह सुबह जैसे ही हूँ फ्रीज साफ करने में क्योंकि फ्रीज में बहुत जादा आइस हो गई थी फ्रीजर में तो चला दिया था मैंने कल उसकी बटन दबा दी थी तो पूरा पानी पानी कठा हो गया तो यहां कोना ऐसा है कि साफ नहीं करते बनता है तो फ्रीज किसी तरह से सरकाया प्रीज से निकालने हो साफ करें कि यह कई दीन से रोटिया रखे थे गाहिक देख कि नहीं पारे टी वह एक ईलिए भर गया रोटा सकतरों यह कऊंटेश्च Size और लेट गई हैं और यहां पर मैंने ली है गाजर पड़ी से गाजर पड़ी हुई थी इनका सोच रही थी हल्वा बना दू लेकिन अभी अभी मुझे याद आया कि मेरा जो है घी खतम हो रखा तो तो सोचने घी भी निकाल लेती हूं मलाई भी काफी दिनों से इकठा हो करने तो निकालना भी नहीं हुआ बाहर मत्त खर कूब कुछ बर्ट करें हो टाल तो कभी कोई चीज की क्यानाउंस हो रहा है ड़ी कुछ हो रहा है कि मगांद कर लेती हूं उसके बाद फिर क्या कहते हैं चपने पहले मीदिघी नीकालेंगी उसके बाद तब और चार बावल वह एधर चुके थे मॉलाई के और मैंने फ्रीजर में रख रख ता इस लिए मैंने फ्रीज की बटन दबावी क्ई कूब टाल डिया था और फ्रीजatz में बरप से यह परप से ढख गए थे मलाई के कटोरे जो हो खियं 두 तो जब पानी उनका निकल गया तो यह मलाई मैंने निकाल के बाहर रख दी थी और दो मतलब पुराने वाले जो दो डिब्बे थे वह फ्रीजर में थे और कुछ दिन पहले वाले करीब एक महीना हो गया मुझे मलाई निकाले हुए तो दो चार में से दो कटोरे मतलब मेरे फ्रीजर में थे दो बाहर नॉर्मल फ्रीज में थे तो बस पलट लिया है और गरम पानी थोड़ा सकीया है और सब बाउल में डाल डालके ताकि वह साब भी हो जाए और मलाई भी निकला है तो आज मैं इसे ब्लेंडर से निकाल रही हूँ अक्सर आप लोग देखते हैं स्पून से चम्मज से निकालती हूँ और मिक्सी जार से भी निकलता है तो आप लोगों को कौन सा तरीका आसान लगता है सबसे जादा ये मुझे बताईएगा मैं तो सारे ही तरीकों से निकालती हूँ लेकिन मुझे सबसे जो आसान तरीका है वो से बहुत लोगों से नहीं निकलता और बहुत लोगों के कमेंट भी आ जाते हैं कि हमें तो मिक्सी जार से निकालना आसान लगता है या हमें ब्लेंडर से निकालना आसान लगता है तो बस उनके लिए है और बहुत सारे लोगों को सायद ना भी पता हो तो मलाई डेली निकाल लिजे बहुत ही आसान है जब गर्मी का सीजन हो तो ठंड मतलब पानी उस समय ठंडा डालना होता है गर्मी में और उसी तरह से वही प्रोसेस होता है और अराम से मक्खन निकल आता है मक्खन हम अपने घर में ही इतना बढ़िया घी निकाल लेते हैं सुद्ध तो हम जितना द प् journalist जिए में डालकर के निकालती हैं टाक कि यह खराब ना हो तेश्ट खराब ना हो इसका जो चचांश निकलता है रोरी पी और घी भी निकल आता है और दूद पीते ही है और यहाँ पर मैंने बढ़ी जल्दी सली मिंटों में बना है थोड़ा सा ही जादा गाजर नहीं थी और सबको हलुआ वगेरा खिलाके आ गई हूं कीर्टन भजन कीर्टन में और जब तक 22 तारीक को राम भगवान का वह नहीं हो जाएगा प्रांट प्रिष्ठा मतलब वहां पर मंदीर का उद्धाटन या जो भी कहें आप लोग तब तक हमारे यहां क्या हर जगहे चल रहा होगा यह बजन कीर्टन वगेरा जगहे जगहे और मनाना भी चाहिए मैं तो बहुत ही खुश हूं तो थोड़ी देर इस बजन कीर्टन की बाद फिर घर जाओंगी और यहां पर इतना बाद में ना धूम कीर्टन का डांस देखके मैं चाहती हूं कि आप लोग भी इसी तरह सिस बजन कीर्टन में सामिल हो जाएं कर दूम कीर्टन में तो थोड़ी तो रहे दो जाएंगी आप लोग सामिल हो जाएंगी अएंगी खिर जाएंगी श्चेश कर दो भी दीदिक हूं कि आनीजे खुश दो खिर आप लोग जगई डि नाम प्से नाम छुश हूं लोग जब आर फिर आप लोग गई नाम जार आप छिया राम जी एराम, बलो राम जी आराम, मेरे चनमन में बस गए, राम जी आराम, मेरे चनमन में बस गए. ज़ेने बहुत ही अच्छा लगा बहुत ही मजह आया और घर आने के बाद यहां पर हो रहे हैं चावल फ्राइब खाने में बनने जा रहे हैं और चलिए अब इस वीडियो को यहीं पर एंड चया जाे और और वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज प्लीज लाइक करीख आप लोग बहुत gocal io करते हैं लाइक करने में बहुत मैंनत लगती है कि वीडियो बनाने संवीड व्युक्त to आप लोग फ्लीज देखते हैं पूरा वीडियो तो Line झाल झाल